कोरोनम हमारी के बाद एक और नई शंक्रमक वीमारी मंकी पॉक्स दुनिया को डरा रही है जिससे लेकर 36 सुवास्ट विभाग ने लट जारी किया है इसी को लेकर कहरा अस्पताल के डॉक्टर सुवास्ट मिश्रा ने वताया कि रायपूर के एक छात्र में मंकी पॉक्स जैसे लक्षन मिले हैं इसके बाद उसे आईशोलेशन में रखा गया है जिसका उप्चाज जारी है और उसके सेंपल को जांस के लिए पुड़े भेजा गया है साथे उससे संपर्क में आने वाले अन्य बच्चों को भी आपजर्वेशन में रखा गया है वह इस्वास्त मंत्री टिया सिंग देव ने सभी लोगों को इस वीमारी से साफ़दान रहने की अपील की है रायपूर में एक शात्र को मंकी पॉक जैसे कुछ लक्षन मिले हैं शरीर में दाने मिले हैं इसकी कारण से उसे आइसोलेशन में रखा गया है तथा इसके सेंपल को जांच के लिए उन्हें भेजा गया है वो उसका उपचार एवम देख रेक मेकाहरा में चालू है उसके संपरक में आने वाले अन्य बैच्चों को भी आप्यर्वेशन में रखा गया है मंकी पॉक्स बीमारी की पुष्टी नहीं हुई है किन्तु साफ़दान रहने के आवश्चता है